अब तक आपने जाना कि राजपाल उस पुराने स्टेशन की इमारत को देखते हुए 45 साल पुरानी घटना के बारे में सोच रहा था कि अचानक एक खनकती हुई सी हँसी की आवाज़ ने उसे चौंका दिया। अब आगे। राजपाल ने जैसे ही गर्दन घुमाकर देखा, ताज़ा गुलाब सी खिलती जवानी की खुशबू बिखेरती हुई एक नवयौवना को अपने निकट पाया। नजरें मिली तो वो बोली, रेल माता के मंदिर के आगे तो बहुत से लोगों को श्रद्धा से सम्मोहित अवस्था में खड़े हुए देखा है बाबू, लेकिन तुम पहले आदमी हो जिसे ऐसी भावभीनी आस्था के साथ इस उजाड़ स्टेशन के सामने देखा है। सुना है यहाँ बरसों पहले कोई भयानक कांड हो गया था? राजपाल ने पूछा। शहर से आए हो बाबू। अरे तुमने कैसे जाना? राजपाल ने तुरंत पूछा। तुम्हारी शक्ल पर छपा है शहर का पोस्टर, साफ पढ़ा जा सकता है, लड़की बोली। वैसे भी जो भी लोग यहाँ आते हैं वो शहर वालों की तरह ऐसे ही उल्टे सीधे सवाल नहीं करते। बहुत होशियार हो। सो तो मैं हूँ बाबू, लड़की बोली। लेकिन जिन सवालों की तलाश में तुम यहाँ तक आए हो ना, उनके जवाब तो तुम्हें गांव में कोई भी दे देता, लेकिन लगता है तुम अखबार वाले हो। तुमने कैसे जाना? राजपाल लड़की की आश्चर्यजनक क्षमता से प्रभावित होता हुआ बोला। भाई अखबार वालों को ही गड़े मुर्दे उखाड़ने की और बाल की खाल निकालने की आदत होती है ना। अक्सर आते रहते हैं यहाँ, तरह तरह के सवाल पूछते हैं और फिर चले जाते हैं। सही पहचाना तुमने, मैं वाकई राजधानी के एक अखबार की तरफ से आया हूँ। सुना है इस गांव में सिर्फ रेल माता का मंदिर ही नहीं बल्कि Railgadi Ka Bhoot भी है। इस बारे में अगर तुम मेरे बापू से बात करो ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लड़की बोली। वे तुम्हारी सब बातों का जवाब दे देंगे। पहले भी कई अखबार वाले उनके पास आकर बात कर चुके हैं। अखबारों में फोटो भी छपे हैं उनके। तुम्हारे बापू कहाँ मिलेंगे? राजपाल ने पूछा। घर पर। और तुम्हारा घर कहाँ है? उस तरफ, लड़की ने एक और इशारा किया। जिधर उसने इशारा किया वहां पर राजपाल को कोई मकान तो नहीं दिखा, लेकिन ऊंची ऊंची झाड़ियां जरूर दिखाई दी। वहां दिन में भी एक अजीब सा भूतहा वातावरण लग रहा था। चारों ओर जंगली झाड़ियां फैली हुई थीं। बिजली और टेलीफोन के खंभों और उनके तारों के कारण ऐसा वातावरण निर्मित हो रहा था मानो अदृश्य मौत ने अपना जाल बुन रखा हो। आकाश में सफेद बादलों के टुकड़े आवारा भटक रहे थे। हवा धीरे धीरे बह रही थी। जिधर से हवा आ रही थी उधर के आकाश की कालिमा मौसम परिवर्तन की सूचना देती लग रही थी।
तुम्हारे पिताजी इस वक्त घर पर मिल जाएँगे? राजपाल ने पूछा। वे तो दिन भर घर पर ही रहते हैं बाबू। तब तो मैं उनसे मिलना चाहूँगा। हाँ तो चलो, लड़की ने बोला। वे भी अखबार वालों से मिलकर बहुत खुश होते हैं। राजपाल उसके साथ चल दिया। किनारे की झाड़ियों के पार कच्चे मैदान में एक पगडंडी सी बनी हुई थी। उसी पर वे दोनों चलने लगे। तुम्हारा नाम क्या है? रास्ते में राजपाल ने उससे पूछा। उर्मिला, और तुम्हारा बाबू? मुझे राजपाल कहते हैं। नाम बताने के बाद राजपाल ने अचानक सवाल किया, लेकिन तुम इस उजाड़ में क्या कर रही थी? मैं तो अक्सर आती हूँ यहाँ। वो क्यों? मुझे लगता है जैसे मेरे दादा मुझे आवाज़ देकर बुला रहे हों, उर्मिला बोली। जब कभी भी उनकी पुकार सुनाई देती है ना तो मैं यहाँ आ जाती हूँ। तुम्हारे दादा? राजपाल ने कुछ चौंक कर पूछा। वे स्टेशन मास्टर थे यहाँ के। राजपाल अचानक ठिठक कर रह गया। कैसा विचित्र संयोग था कि वहाँ के स्टेशन मास्टर इस लड़की के दादा थे और वो नकाबपोश राजपाल का दादा। ये बात वो कह देना चाहता था, किंतु रुक गया। रुक क्यों गए? लड़की ने चौंक कर उसकी ओर देखा और पूछा। आ, कुछ नहीं, राजपाल उसके साथ आगे बढ़ता हुआ बोला। हाँ तो तुम क्या कह रही थी? तुम्हारे दादा तुम्हें पुकारते हैं। ये दोनों बातें करते हुए आगे बढ़ गए। पगडंडी आगे एक पक्की सड़क से जा मिली थी, जिस पर वे बाई तरफ़ मुड़ गए। गाँव की बस्ती से अलग थलग बना ये दो मंजिला मकान, जिसके बाहर एक बोर्ड पर मोटे अक्षरों में लिखा था, शिवेन औषधालय। वैसे इस समय वो बंद था। उर्मिला तेज़ी से भीतर गई और वह बाहर ही खड़ा रहा। कुछ देर के बाद उसने उसे भीतर आने के लिए कहा। एक गलियारे और दालान में से गुजरने के बाद वह एक पचास साल के आयु के आसपास के व्यक्ति के सामने खड़ा था। ये वैद्य शिवेन सान्याल मेरे बापू और ये हैं राजपाल अखबार वाले, राजधानी से आए हैं बापू। उर्मिला ने परिचय कराया तो वैद्य शिवेन ने तनिक परिहास के बाद पूछा, लगता है आप भी उस रेलगाड़ी के भूत के चक्कर में यहाँ आए हैं। लगता है और भी बहुत से लोग इस बारे में चक्कर लगा चुके हैं, राजपाल ने पूछा। बहुत से तो नहीं, पर हाँ कभी कभार कोई भूला भटका आ ही जाता है आपकी तरह। लेकिन उर्मिला तो कह रही थी कि इस संबंध में बहुत अखबार वाले आपसे मिलने आए हैं और आपके फ़ोटो भी छपे हैं अखबारों में। <laughs> बच्ची है ना, इसलिए बात को बढ़ा चढ़ा कर कह देती है। अरे आप बैठिए ना, खड़े क्यों हैं?
राजपाल के बैठने के बाद शिवेन वैद्य ने पूछा, आप बताइए, क्या पूछना चाहते हैं आप? मुझे मालूम हुआ कि यहाँ के स्टेशन मास्टर पिता थे मेरे, शिवेन ने कहा। तब तो आप 45 वर्ष पहले वाली घटना के बारे में ज़्यादा बेहतरी से बता सकते हैं। छोटा बच्चा था मैं उस समय, लेकिन फिर भी इस घटना के बारे में मुझसे बेहतर जानकारी आपको कोई नहीं दे सकता। शिवेन वैद्य ने उस रात की घटना अथवा दुर्घटना के बारे में राजपाल को बताया। लेकिन पूरा किस्सा खामोशी से सुन लेने के बावजूद भी उसकी जानकारी में रत्ती भर भी वृद्धि न हो सकी। फिर भी वो बोला, यानी ड्राइवर को टूटे पुल की जानकारी न हो सकी और हरा सिग्नल देखकर वो गाड़ी को आगे बढ़ाए ले गया और फिर पुल टूटा हुआ होने के कारण गाड़ी नदी में जा गिरी, है ना? जी हाँ, ऐसा ही कुछ हुआ था। कोई नहीं बचाया जा सका था, कोई नहीं। कहते हैं कि रेलगाड़ी का कुछ भी पता नहीं लग सका, ना कोई डिब्बा मिला, ना कोई इंजन। बाढ़ से उफनती हुई नदी के गर्भ में गाड़ी कहाँ समा गई, राम जाने। इस बीच उर्मिला चाय बनाकर ले आई थी। चाय का कप उसके हाथों से लेते हुए राजपाल ने पूछा, इस रेलगाड़ी के मंदिर के बारे में कुछ रोशनी डाल सकते हैं आप? ये अपने आप में एक बड़ी मज़ेदार घटना है, शिवेन वैद्य ने उत्साहित स्वर में कहा। हालाँकि इसके साथ हमारे परिवार की एक भयानक ट्रेजेडी भी जुड़ी हुई है, फिर भी इसे मैं मज़ेदार घटना ही मानता हूँ। हुआ यूँ कि उस रेल दुर्घटना में सैकड़ों निर्दोष यात्रियों के मारे जाने का सदमा पिताजी के दिल में बुरी तरह बैठ गया। उनका विश्वास था कि उस भयानक दुर्घटना को बचाया जा सकता था, लेकिन वे नहीं बचा सके। हालाँकि इसमें पिताजी का कोई दोष नहीं था, लेकिन फिर भी वो विक्षिप्त से हो उठे। कालांतर में उनके भीतर पागलपन के लक्षण उभरने लगे। रातों को उठकर रेलवे लाइन की तरफ़ दौड़ जाते, गाड़ी रोको, गाड़ी रोको, ऐसा शोर मचाते हुए। साथ में गार्ड की सीटी भी बजाते। लोगों में उनके पागलपन की बात तो कम फैली, क्योंकि हम इस बात को छुपाए रखना चाहते थे। लेकिन ये अफवाह तेज़ी से फैल गई कि रातों को रेलगाड़ी का भूत आता है। गाँव के कुछ मंचलों ने इस अफवाह को एक नया ही रूप दे दिया। उन्होंने नदी किनारे टूटे हुए पुल के पास कुछ ईंटें जमा करके एक टीन की रेलगाड़ी रख दी और बना दिया उसे रेल माता का मंदिर।
मंदिर बन गया तो लोग पूजने भी आने लगे। आज हालात ये हैं कि यहाँ दूर दूर से लोग इस मंदिर में मनौतियाँ मानने के लिए आते हैं। पत्थरों का पक्का विशाल काय मंदिर बन गया है। मकराने के पत्थर को एक खूबसूरत रेल की प्रतिमा प्रतिष्ठित कर दी गई। बड़ी भारी आमदनी है इस मंदिर की। यही नहीं, इस मंदिर के कारण राजापुर गाँव के दिन भी फिर गए। राजापुर के निवासियों की संपन्नता का मुख्य कारण अब ये रेल माता का मंदिर ही है। ये बड़े बड़े होटल, शानदार दुकानें सब रेल माता के मंदिर के श्रद्धालुओं के दम पर ही चल रहे हैं। उन्हीं श्रद्धालुओं के कारण यहाँ के लगभग सभी लोगों की रोजी रोटी चल रही है। अगर किसी कारण से इस मंदिर की मान्यता समाप्त हो गई तो राजापुर की सारी संपन्नता भी खत्म हो जाएगी। और ये रेलगाड़ी के भूत का क्या चक्कर है? राजपाल ने बीच में ही पूछा। उत्तर देने से पहले शिवेन वैद्य इतनी ज़ोर से हंसे कि उनके हाथ की चाय बिखर गई। फिर कुछ संयत होकर बोले, आश्चर्य है कि आप जैसा पढ़ा लिखा आदमी भी भूत प्रेतों में विश्वास करता है। मेरे विश्वास या अविश्वास का प्रश्न नहीं है, राजपाल बोला। मैं एक पत्रकार हूँ और यहाँ की सच्चाई जानने के लिए आया हूँ। झूठ के ढेर में सच्चाई कहाँ से मिलेगी आपको? मतलब? राजपाल ने चौंक कर पूछा। कोई रेल का भूत नहीं है यहाँ। राजापुर के निवासियों ने अपने निहित स्वार्थों के कारण एक आडंबर बनाया हुआ है। रेल के भूत का ज़ोर शोर से प्रचार किया हुआ है ताकि उनके कारण अधिक से अधिक लोग यहाँ आए और यहाँ के लोगों का व्यापार पनपे। और आपका क्या ख्याल है उर्मिला जी? राजपाल ने उर्मिला की ओर देखते हुए पूछा। क्या वाकई रेल का भूत कोई है? इसका कोई अस्तित्व है या नहीं? जवाब देने से पहले उर्मिला हिचकिचाई, फिर बोली, मुझे तो पूरा विश्वास है कि रेलगाड़ी का भूत है, बल्कि मैंने तो उसे देखा भी है। शिवेन वैद्य ने धीरे से हंसकर कहा, <laughs> इस गाँव में उर्मिला ही नहीं, बल्कि और भी बहुत से लोग मिल जाएँगे आपको, जिनका ये दावा है कि उन्होंने रेलगाड़ी का भूत देखा है। आप क्या कहना चाहते हैं कि ये सब के सब झूठ बोल रहे हैं? पूछा राजपाल ने। मैं ऐसा कुछ नहीं कह रहा हूँ। तो फिर? मेरा तो सिर्फ़ इतना कहना है कि रेलगाड़ी का भूत वगैरह जैसी कोई चीज़ नहीं है। तो ये सब? राजपाल ने पूछा। इस बात को समझाने के लिए थोड़ा मनोविज्ञान का सहारा लेना पड़ेगा, शिवेन वैद्य ने कहा।
उसकी गहराइयों में न जाकर मैं केवल इतना ही कहना चाहता हूँ कि आधुनिक मनोविज्ञान ने जो जानकारी हमें दी है, उसके आधार पर निश्चित रूप से ये कहा जा सकता है कि किन्हीं खास परिस्थितियों में व्यक्ति कुछ देखने लगता है वो सब जिसका कहीं कोई अस्तित्व नहीं होता। जो कुछ भी वो देख रहा होता है या सुन रहा होता है, वो केवल उसके मन के भीतर छुपी हुई भावनाएँ होती हैं, जो अत्यधिक हर्ष, दुख या डर की स्थिति में उनके सामने मूर्त रूप में साकार हो जाती हैं, जबकि उनका कोई अस्तित्व नहीं होता। शिवेन वैद्य उसे बता रहा था और राजपाल उसकी बातों को गौर से सुन रहा था। उसे उसकी बातें तर्कसंगत लगी और तभी उसे याद आई अपने बचपन की एक घटना। सर्दियों की एक अंधेरी रात थी जब वो अपने एक साथी के यहाँ से पढ़कर घर वापस लौट रहा था। सड़क सुनसान थी। अचानक उसे लगा कि सड़क के किनारे सफ़ेद कपड़े पहने एक जटाधारी व्यक्ति उसे अजीब से इशारे करके बुला रहा है। बुरी तरह से डर गया था राजपाल। उस रास्ते पर आगे बढ़ने का साहस नहीं था उसमें और वो लौटकर एक अन्य रास्ते से घर पहुँच गया। अगले दिन फिर उसने उस सड़क के किनारे जाकर देखा, जिसे रात के सन्नाटे में वो एक सफ़ेद कपड़े पहने हुए जटाधारी साधु समझ रहा था। वो एक पेड़ था जिसके निचले हिस्से पर सफेदी की हुई थी। अपने बचपन के और भी कई किस्से कहानी राजपाल को याद आ गए, जब उसने उन रातों को देखा था और सुना था जिनका कोई अस्तित्व नहीं था। इसलिए शिवेन वैद्य की सारी की सारी बातें उसे तर्कसंगत लग रही थी। लेकिन ये सब बचपन की बातें थी और जब आदमी का दिल दिमाग कमज़ोर होता है। ऐसा नहीं है कि बच्चों का दिल और दिमाग कमज़ोर होता है, शिवेन वैद्य कहे जा रहा था। बड़े बड़े आदमियों का दिल और दिमाग भी कमज़ोर हो सकता है। अब तुम इस उर्मिला को ही ले लो। अब इसे बच्ची तो नहीं कहा जा सकता ना, लेकिन इसे अपने दादा की आवाज़ें सुनाई देती हैं, जिन्हें मरे हुए मुद्दत हो चुकी है। बस ये समझ लीजिए कि जिस तरह से इसके लिए इसके दादा और उसकी आवाज़ों का अस्तित्व है, उसी तरह से उस रेलगाड़ी के भूत का भी अस्तित्व है, जिसे ये देखने का दावा कर रही है। रेलगाड़ी के भूत को देखने का जितना जोरदार दावा इसका माना जा सकता है, वैसे ही अन्य लोगों का भी है। जब राजपाल वहाँ से बाहर निकला तो शिवेन वैद्य के तर्कों और उसकी बातों से पूर्णतः प्रभावित था। उसे पूर्ण विश्वास हो चुका था कि रेलगाड़ी के भूत का कोई अस्तित्व नहीं है और ये सब लोगों के काल्पनिक दिमाग की उपज है।
हवा में कोई ख़ास तेज़ी तो नहीं थी, लेकिन आकाश में काले बादल घिरने लगे थे। क्या ख़त्म हो चुकी थी राजपाल की तलाश? क्या नहीं था कहीं Railgadi ka Bhoot? आगे क्या हुआ जानेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए ख्याल रखिए। मैं ताशा इजाज़त लेती हूँ आपसे। नमस्कार।